आपका सहयोग और आपका
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। हमारे जैसे हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki। यूं तो देश में कई तरह के मुद्दे ज्वलंत हैं, पर अलग अलग मुद्दे की अलग अलग महिमा है, अलग अलग महत्व है और अलग अलग भूमिका है। पर कहीं कहीं कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जिनकी तरफ ध्यान आकर्षित कराना बहुत आवश्यक है, क्योंकि हम देखते हैं कि देश में कानून व्यवस्था को लेके, बेरोजगारी को लेके, नौकरी को लेके, व्यवसाय को लेके, चुनाव को लेके कई तरह की बातें होती हैं और साथ ही साथ सत्ता और विपक्ष में आरोप प्रत्यारोप के दौर भी जारी रहते हैं। पर कुछ घटनाएं देश में ऐसी भी हो जाती हैं जिस पर सत्ता पक्ष तो प्रयास करता है काम करने का, उसकी क्षतिपूर्ति करने का, उसके खिलाफ कार्रवाई करने का, पर जो विपक्ष होता है, जो छोटी-छोटी घटनाओं पर भी सरकार को घेरने का प्रयास करता है, वो एक विशेष जगह के विशेष मुद्दों पर चुप हो जाता है, मौन धारण कर लेता है। और देश में पुरस्कार वापस करने वाले, देश से बाहर जाने वाले और तमाम तरह के आरोप प्रत्यारोप के माध्यम से सरकार को घेरने वाले उस विशेष जगह की जो कोई घटना होती है उस पर चुप रह जाते हैं, मौन हो जाते हैं, यहाँ तक कि ट्वीट भी नहीं करते हैं। और वो जगह इसलिए बड़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि वो जगह शुरू से ही चर्चा में रही है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं देश के केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर की। जम्मू कश्मीर जिसे धरती का स्वर्ग कहा जाता है, वो कश्मीर जो अपनी झील के नाते, वैष्णो देवी के दरबार के नाते, वहाँ की कहवा के नाते, वहाँ की ठंड के नाते, वहाँ की फसलों के नाते और वहाँ की खूबसूरती के नाते हमेशा चर्चाओं में रहती है और लोगों की पसंदीदा जगह में एक है। लोग आज भी अगर कोई ठंडे स्थान पर जाना पसंद करते हैं तो कहते हैं कि हम कश्मीर जाएंगे। वो कश्मीर जिसे धरती का स्वर्ग कहा जाता है और साथ ही साथ वो कश्मीर जो भारत की एक बहुत बड़ी गर्व की बात है। पर आज कल वो कश्मीर की एक अलग ही व्याख्या है। वो कश्मीर जो कि कश्यप ऋषि के नाम पर पड़ी, वो कश्मीर जो जिस पर एक जंगोल शासक जो कि आया था बाहर से, तुर्किस्तान से आया था, उसने वहां के जो कश्मी-, कश्मीरी थे, हिंदू थे, उनको धर्मांतरण करके उनको मुसलमान बनाया और मुस्लिम समा-, समा-, जो साम्राज्य उसकी स्थापना कर दी। और तब से लगातार हम देख रहे हैं कि कश्मीर में जो घटनाओं का दौर जारी है, उसके बाद लगातार जो एक शुरुआत है कश्मीर में जो हुई थी वो आज भी वही चल रही है। कश्मीर से अगर आप बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ उसके बाद 25 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को महाराजा हरि सिंह, जो उस समय के वर्तमान रियासत के राजा थे जम्मू कश्मीर के, उन्होंने भारत में कश्मीर का विलय किया। विलय क्यों किया? क्योंकि पाकिस्तान ने कबालिया का जो आक्रमण था उसके चलते भारत ने उनकी मदद की थी और इसके चलते ही भारत के साथ अपनी संधि दिखाते हुए, अपना व्यवहार दिखाते हुए उन्होंने कश्मीर को भारत में विलय करने की घोषणा की। और उसके बाद कश्मीर पर तमाम तरह की राजनीति हुई। राजनीति ऐसी हुई कि बाद में वहां पर विशेष राज्य का दर्जा के साथ 370 और 35 लगा दिया गया कि यहाँ पर कोई, यहाँ पर राज्य के कानून चलेंगे, यहाँ केंद्र के बड़े कानून लागू नहीं होंगे, यहाँ पर कोई बाहर से आके रह नहीं सकता है मकान लेकर, यहाँ कोई बाहर से आके व्यवसाय नहीं कर सकता है। जो भी वहाँ पर जो अधिकार थे वो ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार राज्य सरकारों के होते थे, केंद्र के कुछ ही अधिकार वहाँ पर लागू होते थे और केंद्र के लगभग लगभग 170 कानून कश्मीर में लागू ही नहीं होते थे और विशेष राज्य का दर्जा था। चीजें यहाँ से दी जाती रही पर वहां पर विकास नहीं होता था और वहां पर एक अलग ही राजनीति के चलते उनका उपभोग कर लिया जाता था और जनता का वहां पर लगातार शोषण होता रहता था। और साथ ही साथ उन्नीस सौ सतासी के बाद से कश्मीर में लगातार आतंकवाद जारी है। आतंकवाद इस लेवल तक है, इस स्तर तक है कि हजारों की संख्या में वहां पर लोगों की जान गई, हजारों की संख्या में लोग वहां बच्चे अनाथ हुए, हजारों की संख्या में वहां पर सुरक्षा बलों की जान गई और बड़ी संख्या में वहां पर आतंकवादी भी मुठभेड़ में मार दिए गए। कुल मिला के जो वहां नुकसान हुआ वो मानवता का हुआ और तब से ये आतंकवाद लगातार जारी है। अगर हम बात करें तो 1990 से 2020 तक लगभग लगभग सत्तर हजार से ज्यादा घटनाएं हो चुकी हैं। तेरह हजार से ज्यादा नागरिक अब तक कश्मीर में अपनी जान गंवा चुके हैं आतंकी गतिविधियों के चलते और पांच हजार से ज्यादा भारतीय सेना के जवान भी कश्मीर में अब तक शहीद हो चुके हैं। तो साथ ही साथ वहां पर सुरक्षा बलों की मुठभेड़ के दौरान पच्चीस हजार से ज्यादा आतंकवादी भी मार दिए गए। तो ये तो रही घटनाओं की बात। इसके साथ ही कश्मीर में जब 5 अगस्त 2019 को केंद्र की मोदी सरकार ने एक बड़ी घोषणा की थी, उन्होंने कहा था कि हमारे एजेंडे में शामिल था और हम इस एजेंडे पर बात करेंगे और कश्मीर के निवासियों के लिए काम करेंगे, कश्मीर को विकास की धारा पर लेकर आएंगे, वहां पर विकास कराएंगे। इसलिए वहां से विशेष राज्य के दर्जे के साथ अनुच्छेद तीन सौ सतहत्तर, तीन सौ सत्तर और 35A हटाना बहुत आवश्यक है, जिसके चलते वहां पर अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जम्मू कश्मीर और लद्दाख, और आगामी समय में वहां पर चुनाव भी होंगे और साथ ही साथ जो कानून है देश के सारे कानून लागू होंगे और साथ ही साथ जो योजनाएं हैं केंद्र की वो सारी योजनाओं का लाभ वहां पर दिया जाएगा और राज्य सरकार की जो योजना है उनका लाभ अलग दिया जाएगा।
जम्मू कश्मीर में नियुक्ति होगी, जम्मू कश्मीर में विकास की एक धारा बहाई जाएगी, जम्मू कश्मीर में एक अलग तरह की पटकथा तैयार की जाएगी, क्योंकि अनुच्छेद 370 के कारण वहां पर जो अब तक विकास की नींव नहीं पड़ पाई थी, वो नींव 5 अगस्त 2019 के बाद जब संसद में इसकी घोषणा की गई, उसके बाद अक्टूबर 2019 में ये लागू किया गया, उसके बाद से लगातार कश्मीर में परिवर्तन का दौर जारी है, चाहे कार्यक्रमों के माध्यम से, चाहे योजनाओं के माध्यम से, चाहे भर्ती के माध्यम से, चाहे व्यवस्थाओं के माध्यम से और चाहे अलग-अलग प्रकार के कानूनों के माध्यम से कश्मीर को बेहतर करने का प्रयास किया जा रहा है। क्योंकि एक वजह वहां पर सबसे बड़ी है कि वहां पर आतंकवाद है और आतंकवाद के चलते वहां के निवासियों का जीना वहां पर हराम है और कष्ट में है, जीविका भी कष्ट में है, लोगों की सुरक्षा भी कष्ट में है। और कहीं ना कहीं ये भी देखा जा रहा है कि एक लहर होती जिंदगी में जीने की इच्छा होती है, वो कहीं ना कहीं खत्म होती नजर आती है, क्योंकि वहां के कुछ निवासी भी है जो कि इन्हीं आतंकी आतंकी गतिविधियों के कारण अपने आप का अपना विवेक खोकर उन आतंकवादियों के साथ शामिल हो जाते हैं। जैसा कि हम लगातार देखते हैं पत्थरबाजी गैंग, जहां पर उल्टे सुरक्षा बलों पर पत्थर फेंके जाते हैं, उनको आतंकवादी ग्रुप होते हैं, जो गुट होते हैं, वो वहां के निवासियों को भ्रमित करके उनको कट्टरता का पाठ पढ़ाकर उनको भ्रमित करते हैं और बाद में उनका उपयोग करते हैं फिदानी के रूप में, उनका उपयोग करते हैं पत्थरबाज के रूप में, उनका उपयोग करते हैं गुंडों के रूप में और आतंकवादी के रूप में। और इससे होता है कि क्या कहते हैं कि गेहूं के साथ घुन पिसता हो, यहाँ पर गेहूं के साथ घुन पिसता जाता है और आतंकवादियों के साथ साथ वहां के जो निवासी हैं जो कि आतंकी गुट से संपर्क रखने लगते हैं, उनका भी नुकसान होता है, वो भी अपनी जान गंवाते हैं। भाई आतंकवादी का साथ देने वाला भी आतंकवादी कहलाता है और यहाँ पर जो कार्रवाई होती है वो तो होनी है। पर कहीं ना कहीं अब जो चर्चा का विषय है वो विषय ये है कि कश्मीर फाइल्स नामक फिल्म आई और उसके बाद से लगातार कश्मीर चर्चा में रहा। कहा गया कि ये फिल्म जो है गलत तथ्यों पर बनाई गई और काफी इस पर आरोप प्रत्यारोप के दौर रहे। कई लोगों ने कहा गलत बनाई है, गलत तथ्यों को पेश किया गया है, एक विशेष समाज को लेकर यहाँ पर टारगेट किया गया है, निशाना साधा गया है, अच्छाई कम दिखाई है, बुराई ज़्यादा दिखाई है, और जिससे देश का माहौल बिगड़ेगा। पर एक बात इन चीज़ों के बीच रह जाती है कि जब कश्मीर में किसी कश्मीरी पंडित की हत्या होती है, कश्मीर में किसी कश्मीरी हिंदू की हत्या होती है, तो वहां पर जो आरोप प्रत्यारोप का दौर है वो शांत हो जाते हैं, मौन हो जाती है। यानी देश की राजनीति जो हमेशा चर्चा बनी रहती है छोटे-छोटे मुद्दों को लेके, कभी ज्ञानवापी मुद्दों को लेके और कभी विष्णु स्तंभ कुतुब मीनार के मुद्दों को लेके, कभी श्री कृष्ण जन्मभूमि ईदगाह के लेके मुद्दों को लेके, तो कहीं रामलला मंदिर के गर्भगृह में शिलान्यास कार्यक्रम को लेके, यहाँ पर राजनीति होती रहती है और यहाँ पर खाद्यान्न योजना से लेकर सरकार की योजनाओं पर लेकर तमाम आरोप प्रत्यारोप होते हैं, जिसमें देश की राज, जो राजनीतिक हैं वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। जिनका संबंध होता है वो भी लेते हैं, जिनका नहीं होता वो भी लेते हैं। जैसे अभी हम देख रहे हैं कि gyanvapi masjid में सर्वे हुआ, उसके बाद ये मामला कोर्ट में है, कोर्ट फैसला देगा, सुनवाई चल रही है, पर कहीं ना कहीं हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन ओवैसी अपने बयानबाजी लगे हुए हैं कि बाबरी चली गई, हम इसको अब, अब नहीं जाने देंगे, अब बर्दाश्त नहीं करेंगे। यानी उनका कोई लेना देना नहीं है, तब उसके बावजूद भी एक अलग राज्य में वो अपनी राजनीति को चमकाने में लगे हैं। पर सबसे बड़ा यहाँ पर संदेह जब होता है, जब देश के खूबसूरत राज्य में एक कश्मीर, जम्मू कश्मीर में जब किसी कश्मीरी हिंदू की हत्या होती है, जब किसी किसी कश्मीरी पंडित की हत्या होती है, तो ये सारे राजनेता मौन हो जाते हैं, तब वो हत्या हत्या नहीं मानी जाती है। अगर उत्तर प्रदेश में कोई हत्या हो जाती है तो हत्या मानी जाती है, उस पर पूरे देश में बवाल होता है, पूरे उत्तर प्रदेश में बवाल होता है, दिल्ली में बवाल होता है, अलग अलग राज्यों में बवाल होता है, चर्चा होती है, चाहे दलित की हत्या हो, चाहे ब्राह्मण की हत्या हो, चाहे ठाकुर की हत्या हो, चाहे किसी वर्ग की हत्या हो, और खासतौर से अगर किसी विशेष समुदाय के व्यक्ति की हत्या हो गई तो तो ये मान लीजिए कि राजनीति दुगनी होगी, यानी एक गुनी नहीं होगी, दुगनी होगी। पर वही हत्या जब कश्मीर में होती है तो सारे राजनेता जो मौन हो जाते हैं। क्यों मौन हो जाते हैं भाई? कश्मीर के मुद्दे पर कोई बोलना नहीं चाहता है। कश्मीर में जिसकी हत्या हुई क्या वो मानव नहीं था? आज एक टीचर की हत्या हुई, क्या वो मानव नहीं थी? क्या वो आतंकवादी थी? नहीं, उसको आतंकवादियों द्वारा मार दिया गया। और क्योंकि हम देख लगातार देख रहे हैं कि प्रशासन हिंदू कर्मचारियों को यहां पर सुरक्षा देने की बात करता है सर, और व्याख्या यहाँ पर व्यवस्था देने की बात करता है। ये भी कहते हैं कि मुख्यालय में उनको तैनात करेंगे, और जिनकी अभी हत्या हुई है टीचर की, उनका कुलग्राम में ट्रांसफर हो गया था, पर ट्रांसफर होने के पहले ही एक दिन पहले उनकी गोली मार के हत्या कर दी गई, टारगेट किलिंग की गई। इसको बोलते टारगेट किलिंग, निशाना बना के। वहां पर जो हत्याएं हो रही कश्मीर में, वो हत्याएं हो रही है केवल कश्मीरी हिंदुओं की, कश्मीरी पंडितों की, और जिस पर पूरा देश का जो राजनेता गुट है, जो राजनेता हैं, जो हर मुद्दे पर बोलते हैं, जो हर मुद्दे पर ट्वीट करते हैं, वो मौन रहते हैं। उनका कोई बयान नहीं आता, कोई ट्वीट नहीं आता। छोटी छोटी घटना अगर उत्तर प्रदेश में घट जाती है तो उसमें देश भर के बड़े बड़े नेता आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं और अपनी राजनीति को चमकाने का प्रयास करते हैं। जैसा हमने देखा था अभी कि जब लखीमपुर कांड हुआ था तो बड़े बड़े नेता जो है उसमें आरोप प्रत्यारोप लगा रहे थे, यहां तक कि लखीमपुर में जाकर परिवार से मिल रहे थे तिकुनिया कांड, और पंजाब के मुख्यमंत्री, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री, राजस्थान के मुख्यमंत्री, तमाम तरह के जो बड़े बड़े जो नेता हैं, अलग अलग प्रदेशों के मुख्यमंत्री हैं, वो वहां पर जा रहे थे, अपना रोष प्रकट कर रहे थे, परिवार को संवेदना दे रहे थे। पर जब कश्मीर में किसी की हत्या होती है तब कोई नहीं जाता, कोई संवेदना का यहां पर दौर नहीं चलता, क्योंकि कश्मीर उत्तर प्रदेश नहीं है।
कश्मीर वो प्रदेश नहीं है जहां से देश की राजनीति तय होती है, जहां देश की सर्वोच्च कुर्सी की रास्ता तय होता है, उत्तर प्रदेश से होता है। भाई सबसे बड़ा राज्य है आबादी के हिसाब से और सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें हैं, विधानसभा सीटें हैं। राज्यसभा की बात करें चाहे लोकसभा की बात करें, बहुत बड़ा परिणाम रखता है उत्तर प्रदेश। तो यहां पर राज्य देख के चर्चा होती है, यहां पर समाज देख के चर्चा होती है। अगर वो हत्या किसी वर्ग विशेष के लोगों की होती तो यहाँ पर चर्चा भी होती, आरोप प्रत्यारोप भी होते, ट्वीट भी होती, पुरस्कार वापसी भी होती और साथ ही साथ यहाँ पर रोष प्रकट भी होता और सरकार को यहाँ पर निशाना भी बनाया जाता। पर चूंकि यहाँ पर हत्या कश्मीरी हिंदू की हुई है, यहाँ हत्या कश्मीरी पंडितों की हुई है, इसलिए यहाँ पर कोई रोष नहीं होगा। और लगातार इन हत्याओं के बाद से कश्मीरी हिंदुओं का ये कहना है कि हम अब कश्मीर से पलायन करना चाहते हैं, अगर सरकार हमको सुरक्षा नहीं दे सकती है तो हमारा पलायन कराए। सरकार अपनी व्यवस्थाओं में लगी है। सरकार का कहना है कि हम सुरक्षा मजबूत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी कश्मीरी हिंदू उनको मुख्यालय में तैनात किया जाए जिससे कि उनकी सुरक्षा हो सके। पर कहीं ना कहीं हम ये देख रहे हैं कि जो देश की राजनीति है, जो अब तक हर मुद्दे पर बिल्कुल से उत्साहित हो जाती है, वो कश्मीर जैसे मुद्दे पर शून्य हो जाती है, मौन अवस्था धारण कर लेती है, मौन व्रत धारण कर लेती है और कश्मीरी हिंदुओं की हत्या, कश्मीरी पंडितों की हत्या चर्चा में नहीं आने पाती है। हम खबरन बीच अलग अलग चैनलों के माध्यम से, अलग अलग अखबार के माध्यम से तमाम तरह की हत्याओं को उजागर करते हैं, बताते हैं कि ये नुकसान हो रहा है, मानवता की हत्या हो रही है। पर छोटी छोटी घटनाओं पर भी आंसू बहाने वाले ये राजनेता जब कश्मीर में कोई घटना होती है, कोई बीभत्स घटना होती है, तो उस पर अपने ट्वीट करके भी और अपने बयान देने से भी पीछे हट जाते हैं। छोटी छोटी घटना पर अपने तेवर दिखाने वाले, छोटी छोटी घटनाओं पर अपना रोष प्रकट करने वाले, छोटी छोटी घटनाओं पर अपना उत्साह को बढ़ाकर पूरे मनोयोग के साथ विपक्ष के रूप में सरकार को घेरने वाले राजनेता जब कश्मीर में कोई घटना होती है तो उस पर मौन व्रत धारण कर लेते हैं और आरोप प्रत्यारोप का दौर तो दूर की बात है, यहाँ पर कोई संवेदना देने ही नहीं जाता। यहाँ मानवता क्षीण हो जाती है और दिखता ही नहीं है कि किसी की हत्या हुई है और किसी को उससे हत्या से यहाँ पर दर्द है। वो दर्द जो किसी बिटिया के जिंदा जलाने से हो जाता है, वो दर्द जो किसी के साथ गैंगरेप होने से होता है, वो दर्द जो किसी की हत्या से होता है, वो दर्द जो किसी के साथ अन्याय से होता है, पर वो दर्द जब कश्मीर में होता है तो उस दर्द की कोई व्याख्या नहीं होती और ना दर्द पर कोई रोने जाता है और ना दर्द पर कोई संवेदना का मलहम लगाने जाता है, क्योंकि वहां पर कश्मीर है और कश्मीर पर राजनीति हमेशा शून्य होती है और वहां की जिम्मेदारी केवल सरकार की है, क्योंकि सरकार ने अगर वहां पर कुछ धाराएं हटाई हैं, कुछ नया परिवर्तन किया है, तो वही अपनी जिम्मेदारी निभाएं और उन लोगों की हत्याओं पर, उन लोगों की बीभत्स घटनाओं पर, उन लोगों के परिवार के अनाथ होने पर वहां पर कोई भी संवेदना प्रकट करने नहीं जाता। चर्चा होती है, बहुत ज्यादा होगा तो ट्वीट के माध्यम से शोक बता दिया जाएगा, पर अब तो हम देख रहे हैं कि शोक भी नहीं मनाया जाता।
भले एक परिवार हो, दो परिवार हो, एक हत्या हो, दो हत्या हो, हत्या तो हत्या होती है और हत्या होती सबसे बड़ी बात है मानवता की हत्या, जिसके चलते हम बात तो करते हैं और हम लगातार देख रहे हैं कि कि वो विरासत जो कभी दे, देश में एक अलग तरह की कीर्ति दिखाती थी, वो विरासत जो धरती का स्वर्ग कहलाती है, वो विरासत जो भारत के खूबसूरती में चांद चांद लगाती है, वो विरासत जो डोगरी के भाषा के मोहब्बत के चलते, एक डोगरी भाषा की अपनापन के चलते हमेशा चर्चा में रहती है, वो विरासत जो कहवा और कश्मीरी निवासियों के प्रेम के चलते चर्चा में रहती है, पर वो विरासत छीन हो जाती है, रक्त रंजित हो जाती है जब वो विरासत में किसी कश्मीरी हिंदू और कश्मीरी पंडित की हत्या की जाती है। यहाँ पर हम अलग अलग बात कहते हैं, हम अलग अलग रोष प्रकट करते हैं, पर बात जब कश्मीर में किसी की हत्या की, कश्मीर में किसी घटना की आती है तो सारी सारी राजनीति वहां पर शून्य हो जाती है। भाई हर घटना पर राजनीति करने वाले हमारे नेता कश्मीर में जाके ना शोक प्रकट करते हैं, ना संवेदना संवेदना देते हैं और ना ऊल जलूल बयान देते हैं, क्योंकि वो कश्मीर है और कश्मीर में बयान देना कोई भी मुनासिब नहीं समझता। और सबसे बड़ी बात यह है कि 370 घटने हटने के बाद, अनुच्छेद 370 हटने के बाद भी लोग अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पर सरकार का बहुत बड़ा दायित्व है कि अगर आपने वहां पर राष्ट्रपति शासन लागू किया हुआ है तो वहां के उपराज्यपाल की जिम्मेदारी है कि सरकार की जिम्मेदारी है कि कश्मीर में सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत किया जाए, इन आतंकियों के खिलाफ ऐसी कार्रवाई की जाए कि आने आने वाले समय में वो किसी निर्दोष प्राणी की हत्या ना कर सकें। और साथ ही साथ अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं तमाम राजनेताओं से कहना चाहूंगा, निवेदन करना चाहूंगा कि अगर आप हर घटना पर बोलते हैं तो कम से कम तो कम से कम कश्मीर की घटना पर भी बोलें, क्योंकि अगर आप कश्मीर की घटना पर बोलेंगे तो निश्चित रूप से आवाज आम जनता तक जाएगी, आवाज सरकार तक जाएगी, तो यहाँ पर सुरक्षा के प्रयास भी किए जाएंगे और जनता को भी लगेगा कि हाँ, नेताओं को हमारे दर्द से कुछ एहसास है। केवल विशेष घटना की चर्चा करना, केवल कश्मीर की घटना की चर्चा ना करना और अन्य घटनाओं पर अपना रोष प्रकट करना और संवेदना प्रकट करना, ये राजनीति नहीं है। अगर राजनीति में कहीं मानवता है तो कश्मीर घटना पर भी लोगों को अपना रोष प्रकट करना चाहिए और, और प्रयास करना चाहिए। और सरकार का भी ध्यान यहाँ पर जिम्मेदारी है कि इसके लिए कानून बनाना चाहिए कि आप आने वाले समय में किस तरह यहाँ के नागरिकों को सुरक्षा देंगे, क्योंकि अगर इस तरह नागरिकों की हत्या होती रही और नागरिकों का कहना है कि हम यहाँ से पलायन कर जाएंगे, तो जो आपकी जो उम्मीद थी, जो एक देश एक वतन एक कानून के हिसाब का जो आपने एक एजेंडा बनाया था, जो कि बहुत बड़ा एजेंडा था, उसके चलते केवल यहाँ पर अनुच्छेद हटा देना और कानून लागू करा देना, आने वाले समय में चुनाव करा लेना, यही केवल संपूर्णता नहीं होगी। यहाँ पर प्रत्येक नागरिक की सुरक्षा का दायित्व भी सरकार का है। मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले समय में कश्मीर में ऐसे कानून, ऐसी व्यवस्था लागू की जाएगी जिससे हम राजनीति की तरफ ना देखें, बल्कि लोग एक सुरक्षापूर्ण जीवन जी सके, तभी धरती का स्वर्ग कश्मीर धरती का स्वर्ग बन सकेगा। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।